सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसा आप सभी। सो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वीवो के V23 और वीवो के V23 Pro smartphone के बारे में। दोनों ही स्मार्टफोन के लिए इंडिया में Android 14 FuntouchOS 14 का बीटा अपडेट है वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है और ये जो बीटा अपडेट है वो सभी यूजर्स को नहीं मिलता है। इसके लिए आप लोगों को एक प्रोसेस है वो फॉलो करनी होती है, वो मैं आपको वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। प्लस इस अपडेट के अंदर आपको कौन-कौन से नए फीचर्स हैं वो देखने को मिलते हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। तो कंप्लीट इस वीडियो को वॉच करते रहिए। वीडियो आप लोगों को यह पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो। चैनल पर अगर आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना, ताकि फ्यूचर में जैसे कोई बड़ा अपडेट आता है तो वीडियो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी। और ये जो वीवो का V23 का अपडेट है इसकी टोटल साइज है वो आपको मिलती है five dot fifty six G B और अपडेट और डिवाइस का वर्जन नंबर है वो आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। दोनों ही डिवाइस के लिए आप लोगों को फीचर्स है वो यहाँ पर सेम देखने को मिलते हैं। तो बात कर लेते हैं इस अपडेट के सबसे इंपॉर्टेंट और फर्स्ट चेंज के बारे में। तो सबसे पहले गाइस आप लोगों को जो कंट्रोल सेंटर है वो फुल्ली यहाँ पर रीडिजाइन देखने को मिलता है। हाफ कंट्रोल सेंटर को ओपन करोगे तो कुछ इस टाइप का जो लुक है वो आपको मिलेगा, जहां पर पूरा का पूरा जो कंट्रोल सेंटर है वो चेंज हो चुका है। आप लोग इसको स्वाइप करोगे तो फुल डिस्प्ले के अंदर कंट्रोल सेंटर है वो एक्सपेंड हो जाएगा और ऊपर की तरफ आप लोगों को वाईफाई और मोबाइल डाटा के ये दो बड़े टॉगल्स हैं वो देखने को मिल जाते हैं, जिनको ऑन और ऑफ करना काफ़ी ज़्यादा इजी है। और जैसे कि मैंने यहाँ पर मोबाइल डाटा अप्लाई करके रखा है ना, आप लोग इसकी जगह ब्लूटूथ या फिर फ्लैश लाइट कोई भी ऑप्शन है वो यहाँ पर लगा पाओगे। इसके लिए सिंपली आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जो चीज़ आपको यहाँ पर लगानी है वो आप लोग यहाँ पर लगा सकते हो, लेकिन मेरी रिकमेंडेशन तो यही है कि वाईफाई और मोबाइल डाटा है, इन्हीं दो ऑप्शन को लगा के रखना। ये ज़्यादा जो ऑप्शन है वो यहाँ पर यूज़ होते रहते हैं। बाकी आप लोग राइट और लेफ्ट साइड में स्वाइप करके बाकी के जो ऑप्शन है उनको यहाँ पर एक्सेस कर पाओगे। और नीचे की तरफ ये जो ब्राइटनेस स्लाइडर है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है और यूज़ करने में भी यहाँ पर काफ़ी सही है। इसके अंदर किसी भी प्रकार का लेग है वो आपको नहीं मिलेगा। नीचे की तरफ आपको तीन चार ऑप्शन मिलेंगे जो कि यूजर आईडी, सर्च और फोन को ऑन या फिर ऑफ करने का आपको बटन मिल जाता है। और साथ ही साथ ही में सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो ये वाला आप लोगों को नया इसका इंटरफेस है वो मिलेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जितने भी आपको जो लोगो नजर आते हैं इन सभी लोगों को इस अपडेट के अंदर चेंज किया गया है। और साथ ही में आप लोगों को ये जितने भी जो टेक्स्ट नजर आते हैं इन सभी टेक्स्ट को भी इस अपडेट के अंदर चेंज किया गया है। अब बात करते हैं इस अपडेट के सेकंड सबसे बड़े चेंज के बारे में। तो उसके लिए आपको लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर के अंदर जाना है। अब यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन सेटिंग का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा और ऊपर की तरफ एक ऑप्शन है कस्टम लॉक स्क्रीन। तो इस फीचर का वीवो यूजर काफी लंबे टाइम से यहाँ पर वेट कर रहे थे, जो कि फाइनली इस अपडेट के अंदर ऐड कर दिया गया है। इस ऑप्शन को यूज करके आप लोग अपनी जो लॉक स्क्रीन है उसको यहाँ पर फुल्ली कस्टमाइज कर पाओगे।
इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जो आपको ये टाइम का इंटरफेस शो कर रहा है इस पर क्लिक करना है। अब इसकी आप लोगों को तीन डिज़ाइन है वो देखने को मिलती है। फर्स्ट ये है, सेकंड ये और थर्ड वाली ये। बाकी ज़्यादातर लोग तो यही अप्लाई करके रखेंगे। बाकी इसके जो फॉन्ट्स हैं वो भी आप लोग चेंज कर पाओगे, जो कि एप्पल और जो वन यूआई है वहाँ से इंस्पायर होके फनटच ओएस के अंदर यहाँ पर पेस्ट किए गए हैं। तो इनमें से आप लोगों को कौन सा वाला फॉन्ट है वो ज़्यादा अच्छा लगा बता सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। ज़्यादातर लोगों को ये कट्स लाइन वाला या फिर ये डबल लाइन वाला यहाँ पर पसंद आ सकता है। बाकी मेरे को तो ये थोड़ा सही लगा क्योंकि बोल्ड भी है, ज़्यादा स्लिम आपको इंटरफेस है वो नहीं मिलता है। यहाँ से आप लोग इसके कलर वगैरह है वो चेंज कर पाओगे, मैनुअली चेंज करने का ऑप्शन मिलता है। तो यार वीवो को एकदम मतलब कि प्लस पॉइंट है इसको यहाँ पर चेंज करने के लिए। बाकी इसको आप लोग इसका कलर चेंज कर पाओगे, लेफ्ट साइड में स्वाइप करोगे तो आप लोगों को इसकी इंटेंसिटी थोड़ी फेड मिलेगी, राइट साइड में स्वाइप करोगे तो इंटेंसिटी है वहाँ पर डार्क हो जाएगी। जैसे कि अभी मैं यहाँ पर लेफ्ट से राइट लेके जाऊंगा तो आप लोग देखना कलर है ना वहाँ पर कैसे चेंज होता है। अभी इसका जो कलर है वो वॉलपेपर के अकॉर्डिंग है तो आपको ज़्यादा डिफरेंस नज़र नहीं आ रहा होगा। लेकिन एक बार हम लोग ब्लू कलर को ग्रीन कलर को चलो अप्लाई करके देखते हैं। तो ये तो है एकदम फेड, अब मैं डार्क करूंगा तो देखना डार्क कितना डार्क हो चुका है। तो इस तरीके से आप लोग इसकी इंटेंसिटी है वो चेंज कर पाओगे। और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन है वो देखने को मिलता है जिसके लिए फ़ोन ऑटोमेटिकली जो आपका वॉलपेपर है उसके अकॉर्डिंग अपना जो कल क्लॉक का कलर है वो यहाँ पर चूज कर लेगा। बाकी व्हाइट वाला करके रख सकते हो, एकदम सदाबहार कलर है, किसी भी वॉलपेपर के ऊपर यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली शूट हो जाएगा। नीचे की तरफ आपको एड क्विक इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन मिलेगा, तो कोई इन्फॉर्मेशन डालनी है तो डाल सकते हो। बाकी यहाँ पर आपको विजेट्स का ऑप्शन मिल जाता है, तो लॉक स्क्रीन विजेट्स हम लोग इसको कहते हैं। अभी तो ओनली चार ही ऑप्शन है वो यहाँ पर अवेलेबल है, लेकिन फ्यूचर के अंदर ये आपको जो नंबर है ना वो और ज़्यादा देखने को मिलेंगे। बाकी वॉलपेपर के बारे में हम लोग बात करें तो आप लोग बताना कमेंट सेक्शन के अंदर कि कोई नया वॉलपेपर है वो ऐड हुआ है या फिर नहीं। काफ़ी लोग मेरे से पूछते हैं कि अलग अलग वॉलपेपर है वो आप लोग कहाँ से अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए आपको कोई एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, Telegram आपके फ़ोन के अंदर होगा ही। इसके अंदर आपको सिंपली Telegram को ओपन करना है और आप लोग यहाँ पर सर्च बटन पे सर्च करके सर्च कर सकते हो सहेज वॉलपेपर। तो आपके सामने हमारा ये वाला Telegram चैनल आ जाएगा जिसपे 9614 आपको सब्सक्राइबर मिलेंगे और बहुत सारे आप लोगों को यहाँ पर एच डी क्वालिटी के प्रीमियम वॉलपेपर है वो मिलेंगे। किसी को भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो और किसी को भी एक बार ओपन करके देखना, क्वालिटी है वो आप लोगों को यहाँ पर टॉप नॉच देखने को मिलेगी। अलग अलग क्वालिटी के आप लोगों को यहाँ पर वॉलपेपर्स हैं वो भी देखने को मिल जाएंगे। तो आ जाते हैं हम लोग हमारे टॉपिक के ऊपर वापस। अब ये बात करते हैं कि इस अपडेट के लिए आप लोग अप्लाई कैसे कर सकते हो। तो गाइस दो मिनट की प्रोसेस है, इसके लिए आपको अप्लाई करना होगा। मैनुअली आप लोगों को ये अपडेट है वो नहीं मिलेगा। अब अप्लाई करने के लिए सिंपली आपको यूट्यूब को ओपन करना है और आप लोग यहाँ पे सर्च कर सकते हो How to install Funtouch OS 14 update Sahej Sain. तो ये जो टेक्स्ट मैंने आपको अभी बताया है ना, ये आपको लिख देना, इसने सही से डिटेक्ट नहीं किए हैं। तो गाइज आप लोग वापस से थोड़ा कर लेना सही तरीके से। Install Funtouch OS 14 update Sahej Sain. तो गाइस आपके सामने हमारी ये दो तीन वीडियो आ जाएगी, जिसके अंदर आप लोग फर्स्ट वाली वीडियो को वॉच कर सकते हो, सेकंड वाली वीडियो को वॉच कर सकते हो, थर्ड वाली को तो मत करना, इसके अंदर तो फीचर्स ही मैंने आपको बताए हैं। बाकी इस वाली वीडियो को भी आप लोग यहाँ पर वॉच कर सकते हो। सेकंड और फर्स्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया है दो मिनट के अंदर कैसे आप लोग FuntouchOS 14 का अपडेट है उसके लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। बाकी गाइस यही कुछ नए फीचर्स थे जो कि आप लोगों को एक्सप्लेन करने थे। बाकी विजेट्स वगैरह इसके अंदर भी आपको इंटरफेस है वो चेंज मिलता है। जैसे कि पहले ये दो विजेट तो यहाँ पर थे ही, यहाँ पर एक बड़ा विजेट था, यहाँ पर एक बड़ा विजेट था, लेकिन अब दो दो की जो कैटेगरी है वो बना दी गई है। तो ऐसे भी आप लोगों को छोटे मोटे चेंजेस हैं वो मिल जाते हैं। काफ़ी लोग पूछते हैं कि ये वाले जो विजेट्स हैं वो मैं कहाँ से अप्लाई करता हूँ, तो इसके लिए सिंपली आपको यूट्यूब को ओपन करना है और यहाँ पे सर्च करना है क्लॉक विजेट Sahej sain. तो अब की बार इसने एकदम सही से डिटेक्ट किया है। तो इस वीडियो को वॉच कर लेना, तीन मिनट की वीडियो है, तीन मिनट के अंदर आपको बताया है कैसे आप लोग ये वाला और इसकी तरह थाउजेंड प्लस आप लोगों को अलग-अलग डिजाइन्स मिल जाएगी। तो अप्लाई करना, रोज अलग अप्लाई करोगे तो भी तीन साल तक तो खत्म नहीं होने वाले। बाकी वॉच कर लेना। बाकी मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।